नमस्कार किसान भाइयों, कैसे हैं आप सभी? किसान भाइयों, धान की अगर हम बात करें तो किसान भाइयों मार्केट में बहुत सारी ऐसी धान की बीज उपलब्ध हैं जो बहुत ही अच्छा उत्पादन देती हैं। ये ज़रूरी होता है कि जो हम धान बोने जा रहे हैं, जो बीज है वो किस तरह का है, उससे कैसा हमें रिज़ल्ट मिलता है और कितना फ़ायदा होता है, ये बहुत ही मायने रखता है किसान भाइयों। तो किसान भाइयों, कई बार क्या होता है कि हमारे कुछ किसान भाई तो अच्छी तरीके से उसको चुन लेते हैं, उनकी पकड़ बहुत अच्छी होती है, तो वो काफ़ी खुश हो जाते हैं अपनी फसल को देखने के बाद। और कुछ हमारे किसान भाई जो हैं उन्हें उनकी फसल अच्छी नहीं मिल पाती है, तो वो एक बीज के वजह से भी ये प्रॉब्लम आती है। तो किसान भाइयों, आज हम आपके लिए एक ऐसी हाइब्रिड किस्म के लेकर आए हैं जो आपको बहुत ही अच्छा मुनाफा देगी। किसान भाइयों, धान की बम्पर पैदावार लेने के लिए कावेरी 468। किसान भाइयों, इस धान में हमें पानी की भी आवश्यकता बहुत कम पड़ती है और यह 120 दिन से लेकर 130 दिन में ये पककर तैयार हो जाती है। किसान भाइयों, अगर हम पौधे की लंबाई की बात करें तो वो 100 से लेकर 105 सेंटीमीटर करीब की होती है। जब विपरीत परिस्थितियां मौजूद होती हैं, मौसम ख़राब होता है, तो ये पौधा उतना इसमें नुकसान नहीं होता है और इसके बीज भी नहीं झड़ते हैं। इसमें बहुत ही शानदार कल्लों का फुटाव भी होता है किसान भाइयों। अगर हम बात करें तो वो 15 से 20 कल्ले आपको एक पौधे में देखने को मिल जाते हैं। हर बाली से किसान भाइयों हम कम से कम 300 से 350 दाने हम इसमें प्राप्त कर सकते हैं और ये काफ़ी अच्छा चमकदार दाने और वज़नदार इसके दाने होते हैं। अगर इसकी पैदावार की बात करें किसान भाई तो ये प्रति एकड़ के हिसाब से 30 से 40 क्विंटल का उत्पादन हमें दे सकती है। किसान भाइयों, बीज दर की अगर बात करें तो ये किसान भाइयों आपको लगभग प्रति एकड़ के हिसाब से 6 किलोग्राम आपको काफ़ी होता है। इसका रेट की अगर बात करें तो ये दो सौ अस्सी रुपये में आपको प्रति किलो के हिसाब से ये आपको बीज इसका उपलब्ध हो जाएगा। किसान भाइयों, ये जो किस्म है हमारे उन किसान भाइयों के लिए बेहद ज़रूरी है जहाँ पर पानी की कमी है और बारिश भी जहाँ पर बहुत कम होती है, तो वो किसान भाई इस फसल को ज़रूर करें क्योंकि ये पानी इसमें बहुत कम लगता है किसान भाई, और ये इसमें रोग भी बहुत कम लगते हैं किसान भाइयों। अगर हम हाइब्रिड किस्मों की बात करें तो मुझे लगता है कि ये सबसे बेस्ट क्वालिटी है किसान भाइयों। इसका ज़रूर आपको इसको एक बार इसका उत्पादन आपको करना चाहिए। और सबसे बड़ी बात किसान भाइयों कि इसकी अवधि भी बहुत ही कम है, ये बहुत ही जल्दी पककर तैयार हो जाती है। तो किसान भाइयों, अगर आप अच्छी उत्पादन चाहते हैं तो आप इस फसल का ज़रूर उत्पादन करें। तो किसान भाइयों, अगर ये वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक ज़रूर करिए किसान भाइयों। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं किसान भाइयों तो आपसे निवेदन है कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा किसान भाइयों। इससे ये होगा कि आपको आने वाले हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलेंगे किसान भाई, और हमारे जो वीडियो हम जो पोस्ट करते हैं वो आपको मिलेंगे बिल्कुल ही निःशुल्क। आप सभी का धन्यवाद।